Hi guys, welcome back to Veg Queen. आज मैं आपके साथ dum aloo बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। इसको बनाने के लिए जो टिप्स और ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, आप इनको ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि इस तरीके से बनाए हुए dum aloo खाने में इतने लाजवाब लगते हैं कि आप इस रेसिपी को बार-बार बनाना पसंद करेंगे। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं।
यहाँ पर मैंने 500 ग्राम के करीब आलू लिए हैं, जिनको कि मैंने उबाल लिया है। आलूओं को उबालते समय मैंने एक ही सीटी लगाई थी, उसके बाद गैस की फ्लेम ऑफ कर दी थी, यानी कि इनको मैंने 80% ही उबाला है। अब हम सारे आलूओं को इस तरह से ब्रिक कर लेंगे ताकि सारे मसाले इसके अंदर अच्छे से जा सकें। सारे आलूओं को मैंने ब्रिक कर लिया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच रेड मिर्च और एक चौथाई चम्मच हल्दी ऐड कर लेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इनको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इन आलूओं को डीप फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई में मैंने ऑयल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था, ये अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके सारे आलू इसमें डाल देंगे और इनको ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेंगे और इनके लिए ग्रेवी रेडी कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई के अंदर दो से तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। गैस की फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें कुछ साबुत मसाले डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, थोड़ी सी दालचीनी, तीन लौंग, दो छोटी इलायची, थोड़ा से काजू और सात से आठ दाने काली मिर्च के और तीन साबुत लाल मिर्च और एक तेज़पत्ता। इन सबको इसमें डाल देंगे और हल्का ब्राउन होने तक भून लेंगे। हल्का सा इनको मैंने भून लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ अदरक ऐड कर देंगे और इसको भी हल्का सा भून लेंगे। रफली चॉप्ड किए हुए इसमें चार मीडियम साइज़ के टमाटर डाल देंगे।
अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसको हल्का सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। अब हम इसका ढक्कन खोलकर इसको चेक कर लेंगे। ये देखिए, टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसको ग्राइंड जार में डालकर इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अब हम फिर से एक कढ़ाई लेंगे और चार से पाँच चम्मच इसमें ऑयल डाल देंगे और ऑयल को अच्छा सा गर्म कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच इसमें जीरा ऐड कर देंगे। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्ची ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जो पेस्ट बनाकर हमने रखा था वो ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच नमक ऐड कर लेंगे और साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर ऐड कर लेंगे। तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। आधी छोटी चम्मच किचन किंग मसाला ऐड कर लेंगे। थोड़ी सी हम यहाँ पर कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैं पाँच चम्मच दही के ऐड करूँगी। एक बात का ध्यान रखें कि दही हमारी बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसको तब तक पका लेंगे जब तक इससे ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब हम इसका ढक्कन खोलकर इसको चेक कर लेंगे। ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है, इसमें सारा ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें जो आलू फ्राई करके रखे हुए थे वो इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको ग्रेवी जितनी गाढ़ी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आधा कप पानी ऐड कर रही हूँ। अब हम फिर से इसका ढक्कन लगाकर इसको पाँच मिनट तक पका लेंगे। इसको पकाते हुए मुझे पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं। अब हम इसको चेक कर लेंगे। ये लीजिए, dum aloo बनकर हमारे रेडी हैं। ये बहुत ही tasty बने हैं। मेरी ये रेसिपी आप घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।